Hello everyone, welcome back to our channel BPSC English. आज हम लोग eduteria का सेट सिक्स से टेन करेंगे, ठीक है। इसके पहले वाले पार्ट में हमने वन टू फाइव कर लिया था, यानी कि ढाई सौ क्वेश्चन कर लिया था। आज हम लोग ढाई सौ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
प्रैक्टिस सेट सिक्स का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नियुक्त हुए व्यक्तियों में निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? तो इसमें नियुक्ति का क्वेश्चन है ये। तो राजेश नाम्बियार ये नैस्कॉम के अध्यक्ष बने हैं, राजेश नाम्बियार, ठीक है। ब्राइस ओली गायमा ये गैबोन के राष्ट्रपति बने हैं। कौन? ब्राइस। ज़्यादा लंबा याद रखोगे तो दिक्कत होगा आप लोग, इसीलिए ब्राइस ओली ज़्यादा करना है तो ओली तक रख लो। तो गैबोन के राष्ट्रपति बने हैं, ठीक है। सातो किलमैन ये वान, वानुआतु देश के प्रधानमंत्री बने हैं, सातो किलमैन। किल करेंगे वानुआतु को, ठीक है। फिर जया वर्मा सिन्हा, सिन्हा ये रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ बनी है जया वर्मा सिन्हा। तो इनमें से चारों ही सही है, तो ई हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है? अब निधन में हीथ स्ट्रिक ये जिम्बाब्वे के पूर्व कप्तान हैं, ठीक। मालिनी रा, राजूरकर ये शास्त्रीय संगीत से रिलेटेड हैं और उस्ताद अली जकी हैदर ये वीणा वादक हैं, ठीक है। तो ये याद रखना है कौन से यंत्र को ये बजाते हैं, तो अली जकी हैदर वीणा वादक हैं। तो इनमें से भी तीनों सही है, यानी कि उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, ओमान में आयोजित पहले पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किस देश में जीत ने जीता है? तो hockey five S Asia cup किसने जीता है? तो भारत ने जीता है, ठीक। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य ने औपचारिक रूप से अक्टूबर को हिंदू विरासत माह के रूप में नामित किया है? तो हिंदू विरासत माह के रूप में जॉर्जिया ने अक्टूबर को नामित किया है। किसको? तो अक्टूबर को। नेक्स्ट है, किस परियोजना के तहत भारत ने विश्व के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से जाना जाता है? तो ये प्रोजेक्ट भीष्म है, ठीक है। इसमें पोर्टेबल आपदा अस्पताल होगा, ठीक है। आरोग्य मैत्री क्यूब के नाम से जाना जाता है, तो प्रोजेक्ट भीष्म है। नेक्स्ट, हैदराबाद स्थित किस रोबोटिक्स कंपनी ने इंद्रजाल नामक कृत्रिम बुद्धिमत्ता द्वारा संचालित एक अभिनव स्वायत्त एंटी ड्रोन प्रणाली विकसित की है? तो ये ग्रेने रोबोटिक्स ने किया है, ठीक है, इंद्रजाल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में देश के सबसे बड़े स्वदेशी 700 मेगावाट काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र यूनिट थ्री ने पूरी क्षमता से परिचालन शुरू कर दिया है? तो काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ है? तो ये गुजरात में है, ठीक है, काकरापार गुजरात। नेक्स्ट है।
केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने किस शहर में स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री आर ए शनमुगम चेट्टी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो भारत के पहले वित्त मंत्री कौन है ये भी पूछ सकता है, तो आर के शनमुगम चेट्टी हैं, ठीक है। और इनकी प्रथम प्रतिमा का अनावरण किया गया है कोयम्बटूर तमिलनाडु में, ठीक है। नेक्स्ट है, किस संगठन के संस्कृति मंत्रियों की बैठक के परिणाम दस्तावेज को काशी कल्चर पाथवे नाम दिया गया है? तो काशी कल्चर पाथवे ये जी ट्वेंटी मंत्रियों की बैठक के परिणाम को दिया गया है नाम। नेक्स्ट है, हाल ही में रैमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 जीतने वाले आर रवि कन्नन हैं, ठीक है। तो ये क्या है आर रवि कन्नन, जिन्होंने रैमन मैग्सेसे अवार्ड जीता है, तो ये ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। नेक्स्ट है, सैंतीस वर्षों के बाद भारत के शीर्ष शतरंज खिलाड़ी के रूप में प्रसिद्ध विश्वनाथ आनंद की जगह किसने ली है? तो सैंतीस वर्षों के बाद ली है विश्वनाथ आनंद की जगह डी गुंगे गुकेश ने, ठीक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस टीम ने डूरंड कप 2023 ट्रॉफी जीती? तो ये जीता है मोहन बगान ने डूरंड कप 2023 का ट्रॉफी मोहन बगान। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली न्यूक्लियर अटैक सबमरीन लॉन्च की? तो पहली न्यू, न्यूक्लियर अटैक सबमरीन लॉन्च की है उत्तर कोरिया ने, ठीक है, उत्तर कोरिया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने भारत का पहला यूपीआई एटीएम लॉन्च किया है? तो ये हिताची पेमेंट सर्विसेज ने पहला यूपीआई एटीएम। नेक्स्ट है, देश के पहले सौर शहर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो पहले सौर शहर का उद्घाटन सांची में, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में मझगांव डॉक शिप शिप बिल्डर्स द्वारा युद्धपोत महेंद्रगिरी का निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? तो महेंद्रगिरी का निर्माण किया गया है परियोजना सत्रह ए के तहत, ठीक। नेक्स्ट है, हाल ही में 2023 टाटा स्टील शतरंज इंडिया महिला रैपिड टूर्नामेंट किसने जीता? तो रैपिड जो टूर्नामेंट होता है वो जीता है दिव्या देशमुख ने। नेक्स्ट है, अपनी तरह की पहली ड्रोन प्रदर्शनी सह प्रदर्शन भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में किया गया। नेक्स्ट है, दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग में आयोजित 26वीं आईटीटीएफ एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2023 में भारतीय पुरुष टीम ने कौन सा पदक जीता है? ठीक है, तो ये कांस्य पदक जीता है इन्होंने। नेक्स्ट है, देश का पहला मंदिर संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो मंदिर संग्रहालय ये बनाया जाएगा अयोध्या उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित की गई? तो सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा नई दिल्ली में स्थापित की गई है। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने पहले पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 से संबंधित कौन सा दस्तावेज जारी किया है? तो ये किया है गुजरात घोषणा, पारंपरिक चिकित्सा से संबंधित।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य वर्ष 2024 में जायद चैरिटी मैराथन की मेज़बानी करेगा? किसकी? तो जायद चैरिटी मैराथन की मेज़बानी केरल करेगा। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले पोर्टेबल आपदा अस्पताल का अनावरण किया है जिसे आरोग्य मैत्री क्यूब के का नाम दिया गया? तो भारत। और इससे पहले देखा था किस प्रोजेक्ट के तरह तहत है? तो प्रोजेक्ट भीष्म है, प्रोजेक्ट भीष्म के तहत ये बनाया जा रहा है, ठीक। नेक्स्ट, मॉस्को में आयोजित पहले ब्रिक्स इनोवेशन फोरम में किस वर्ल्ड इनोवेशन किस किसे वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया शांता भोटम को, ठीक। नेक्स्ट है, हाल ही में जापान में मिस इंटरनेशनल पेजेंट में किसने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता? तो ये प्रवीणा अंजना ने मिस इंटरनेशनल इंडिया का खिताब जीता है। नेक्स्ट है, नरगिस मोहम्मद हसन ज़ई ने मानवाधिकारों के प्रति अपनी दृढ़ प्रतिबद्धता के लिए स्वीडन में 2023 विश्व नोबेल शांति पुरस्कार जीता है। वह किस देश से हैं? सिंपली ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इस बार जो नोबेल पीस प्राइज़ मिला है नरगिस मोहम्मद हसन ज़ई को, वो किस देश से हैं? तो वो ईरान से हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, कनाडाई क्रिकेटर इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर कौन है? तो पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर कौन है? तो ये है डेनियल मैकगेही। ओके, नेक्स्ट है, 2 सितंबर को सूर्य का अध्ययन करने वाली पहली अंतरिक्ष आधारित भारतीय वेधशाला आदित्य एल वन को किस प्रक्षेपण यान से छोड़ा गया? तो आदित्य एल वन गया है P S L V C fifty seven के द्वारा छोड़ा गया इसको, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा मंत्रालय ग्लोबल इंडिया इंडिया ए आई 2023 के पहले संस्करण का आयोजन करेगा? तो ये इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय करेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर किस भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर को अमेरिका में स्थित पत्रिका ग्लोबल फाइनेंस ने शीर्ष केंद्रीय बैंकर का सम्मान प्रदान किया है? तो ये शक्तिकांत दास को दिया गया है। नेक्स्ट है, doctor V G Patel memorial award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सत्यजीत मजूमदार को। नेक्स्ट है, तेरह सितंबर 2023 का नेशनल ई विधान एप्लीकेशन प्रोजेक्ट का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये द्रौपदी मुर्मू के द्वारा, ठीक है। ई विधान एप्लीकेशन ई नेवा का उद्घाटन किया गया द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। नेक्स्ट है, पांचवी national wheel chair rugby championship 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आयोजन महाराष्ट्र में किया गया, ठीक है। महाराष्ट्र ने कर्नाटक को हराकर यह खिताब जीता है। इसमें बिहार टीम ने कांस्य पदक जीता, ठीक है। तो उपयुक्त सभी सत्य हैं।
नेक्स्ट है, हाल ही में भारत के पहले अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये बेंगलुरु में किया गया है, ठीक है, ट्रांस अंडरग्राउंड ट्रांसफार्मर सेंटर का उद्घाटन। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट प्रदान किया गया है? तो विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन है आंध्र प्रदेश का, ठीक है। नेक्स्ट है, फीबा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में सर्बिया को हराकर पहली बार बास्केटबॉल वर्ल्ड कप का खिताब किस देश ने जीता है? तो पहली बार बास्केटबॉल वर्ल्ड कप का खिताब जीता है जर्मनी ने। ओके, नेक्स्ट है, मैक्सिको को हर्मोसिलो में आयोजित, मैक्सिको के हर्मोसिलो में आयोजित तीरंदाजी विश्व कप 2023 में भारतीय तीरंदाज प्रथमेश जावकर, तो प्रथमेश जावकर किस खेल से संबंधित है? तो तीरंदाजी से ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने रजत पदक जीता है, ठीक है। नेक्स्ट है, 9 सितंबर 2023 को Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और संयुक्त अरब अमीरात के नेताओं के ने साथ मिलकर किस गठबंधन का शुभारंभ किया? तो वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ किया है, ठीक है। कौन कौन है? तो Singapore, Bangladesh, Italy, America, Brazil, Argentina, Mauritius और यूएई। नेक्स्ट है, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार डॉक्टर दीप्यमान गांगुली को दिया गया, ठीक है, दीप्यमान गांगुली। नेक्स्ट है, भूटान के थिम्फू में आयोजित SAFF under 16 championship football tournament किस देश ने जीता है? तो थिम्फू में हुआ था सैफ अंडर ट्वेंटी सिक्सटीन, ये जीता है भारत ने फुटबॉल चैंपियनशिप। नेक्स्ट है, यूएस ओपन 2023 की महिला एकल के फाइनल मुकाबले में कोफो गा, कोको गॉफ ने किसे हराकर खिताब अपने नाम किया है? तो यूएस ओपन किसने जीता है? तो कोको गॉफ ने, और हराया किसको? तो आर्यना सबलेंका को, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में one sun world one world one grid सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये हुआ है नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किया गया। इसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम सबको पता है, वसुधैव कुटुंबकम। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत ने किस देश से C two ninety five transport aircraft खरीदे हैं? तो ये स्पेन से खरीदा है भारत ने। नेक्स्ट है, सितंबर 2023 में किस देश के नेता और भारत के प्रधानमंत्री ने रणनीतिक साझेदारी परिषद की पहल, पहली शिखर स्तर, शिखर स्तरीय बैठक की सह अध्यक्षता की? तो ये सऊदी अरब है इसका आंसर। नेक्स्ट है, सितंबर 2023 में किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने देश भर में गर्भपात को अपराध की श्रेणी से हटा दिया? तो गर्भपात को अपराध की श्रेणी, श्रेणी से हटाया है मेक्सिको की सरकार ने। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय ने, सॉरी। हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा उच्चतम प्लेटिनम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे प्रमाणन से सम्मानित किया गया? तो ये ऊपर भी था ये क्वेश्चन, विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन, और ये कहाँ का है? तो आंध्र प्रदेश का है, ठीक। नेक्स्ट है, यूएस ओपन 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है, महिला एकल का खिताब कोको गॉफ ने जीता है। तो ये दोनों ही सही है, यानी कि वन और टू। नेक्स्ट और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, किसान के अधिकारों पर प्रथम वैश्विक संगोष्ठी का मेजबान शहर कौन सा है? तो किसान के अधिकारों पर है ये, तो नई दिल्ली। ठीक है, इसके साथ सेट सिक्स खत्म हुआ। अब हम लोग सेट सेवन शुरू करेंगे। सेट सेवन का पहला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया महिला लीग को आधिकारिक तौर पर किस नाम से जाना जाएगा? तो खेलो इंडिया महिला लीग को अस्मिता महिला लीग के नाम से जाना जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस ने कहाँ अपना पहला life life verse studio launch किया है? तो ये किया है मेटावर्स में। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गार्डन एशिया के किस गार्डन एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप उद्यान के रूप में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है? तो Indira Gandhi memorial tulip garden Srinagar. Next है, कुश्ती विश्व अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में लगातार दूसरा स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो ये अंतिम पंघाल हैं, दूसरा स्वर्ण पदक है इनका लगातार। नेक्स्ट है, महिला फीफा विश्व कप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया। स्पेन ने महिला फीफा वर्ल्ड विश्व कप का खिताब जीता है। ठीक है, स्पेन की टीम पहली बार महिला फीफा विश्व कप चैंपियन बनी है। तो उपयुक्त सही तीनों ही हैं, ऑस्ट्रेलिया में आयोजन किया गया और स्पेन ने जीता है। नेक्स्ट है, भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड डाकघर भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये बेंगलुरु में। नेक्स्ट है, जॉर्डन में आयोजित 2023 यू ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो प्रिया मलिक। नेक्स्ट है, भारत का पहला नाइट स्ट्रीट रेसिंग सर्किट कहाँ लॉन्च किया गया? तो ये चेन्नई में किया गया है। नेक्स्ट है, सीमा सड़क संगठन ने दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क का निर्माण किया जा रहा है, इस सड़क का नाम क्या है? तो सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क का नाम क्या है? तो Likaru Migla Fukche road. Okay, Likaru Migla Fukche road. Next है, महाराष्ट्र सरकार का पहला उद्योग रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये रतन टाटा जी को दिया गया है। नेक्स्ट है, डीजी यात्रा सुविधा प्रारंभ करने वाला पूर्वोत्तर भारत का पहला हवाई अड्डा कौन बन गया है? तो डीजी यात्रा सुविधा, ये गुवाहाटी हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, भारत का पहला ग्राम एटलस किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो ग्राम एटलस गोवा में किया गया है। नेक्स्ट, भारत की पहली लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर प्रबल किसके द्वारा निर्मित की गई है? तो advance weapons and equipment India Kanpur के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत का पहला मानव रहित हवाई प्रणाली सामान्य प्रशिक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये तमिलनाडु में। नेक्स्ट, पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन साउथ अफ्रीका।
नेक्स्ट है, हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा जॉर्ज लेडली पुरस्कार, जॉर्ज लेडली पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये राज चट्टी को, जॉर्ज लेडली पुरस्कार। नेक्स्ट, देश का पहला राज्य कौन सा है जहां फ्री में आईवीएफ ट्रीटमेंट प्रदान किया जाएगा? तो फ्री में IVF treatment in in vitro fertilization होता है, इसका फुल फॉर्म कहाँ दिया जाएगा, प्रदान किया जाएगा? तो गोवा में। नेक्स्ट है, युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय द्वारा यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये वाराणसी में, यूथ ट्वेंटी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने ग्रामीण भारत में प्रारंभिक शिक्षा की स्थिति 2023 रिपोर्ट जारी की है? तो ये शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट है, निम्नलिखित योजनाओं में कौन सुमेलित नहीं है? तो इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना, ये राजस्थान का है, ठीक है, स्मार्टफोन योजना। मुख्यमंत्री निशुल्क अन्नपूर्णा पैकेट योजना, ये भी राजस्थान का है। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, ये है मध्य प्रदेश का, सीखो और कमाओ। भगवान बिरसा मुंडा जोड़ रास्ते योजना, ये है महाराष्ट्र का, एम एच ना कि झारखंड का, तो इसका डी हो जाएगा, सुमेलित नहीं बताना है, ओके। नेक्स्ट है, हाल ही में हुए निबंध निधन के संबंध में कौन सुमेलित है? तो नामदेव धोंडो महा महानौर, ये मराठी कवि एवं गीतकार हैं। 1991 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था इनको, ठीक है। मराठी कवि एवं गीतकार नामदेव धोंडो महा महानोर। विकास सिन्हा, ये परमाणु वैज्ञानिक हैं पश्चिम बंगाल से। वी एस अरुणाचलम, ये डीआरडीओ के पूर्व महानिदेशक हैं। वी एस अरुणाचलम डीआरडीओ के पूर्व महानिदेशक, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय शोधकर्ताओं ने जीनोम एडिटिंग का उपयोग करके पहली कम तीखी सरसों विकसित की है। तीखी, कम तीखी सरसों, ठीक है, उसका नाम क्या रखा गया है? तो वरुण किस्म, सरसों की है वरुण किस्म। एक आपको सेट में बताया था काली मिर्च का भी एक रखा गया है, उसका क्या नाम है अगर आपने ध्यान से सुना है तो कमेंट में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है, देश भर में उच्च शिक्षा की गुणवत्ता और पहुंच बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा किस योजना की शुरुआत की गई? तो ये किया गया पीएम उषा योजना, ठीक है, उच्च शिक्षा की गुणवत्ता और पहुंच बढ़ाने के लिए पीएम उषा योजना। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत किस राज्य में आत्मसम्मान विवाह को वैध करार दिया है? तो ये तमिलनाडु में आत्मसम्मान विवाह को वैध करार दिया गया। नेक्स्ट है, केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने B S six stage two electrified flex fuel vehicle का दुनिया का पहला प्रोटोटाइप लॉन्च किया है, जिसके कारण जिस, जिसे किसके द्वारा विकसित किया गया? तो ये टोयोटा किर्लोस्कर के द्वारा B S six stage two electrified flex fuel vehicle launch किया गया है, ठीक है, टोयोटा किर्लोस्कर के द्वारा। नेक्स्ट है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक, तो इसका आयोजन बुडापेस्ट में हुआ, ठीक है। भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा ने 88.17 मीटर का सर्वश्रेष्ठ प्रयास करते हुए स्वर्ण पदक जीता है।
नीरज चोपड़ा ने विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता। तो इसमें तीनों ही सही है, डी हो जाएगा। नेक्स्ट है,
किस देश के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को the Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया है? तो ये ग्रीस के राष्ट्रपति ने किया है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दादी प्रकाशमणि की स्मृति में एक डाक टिकट जारी किया। किसकी? तो दादी प्रकाशमणि। दादी प्रकाशवाणी का संबंध किससे था? तो ये ब्रह्म कुमारी से था, ठीक। नेक्स्ट है, Central Mechanical Engineering Research Institute, ठीक है, द्वारा विकसित पहले स्वदेशी ई ट्रैक्टर का नाम क्या है? तो ये प्राइमा ई ई टी इलेवन है, ठीक है। सिमेरी ने इसे लॉन्च किया है, Central Mechanical Engineering Research Institute. Next है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? कथन सत्य है। तो भारत और समाओ के बीच पहला विदेशी विदेश कार्यालय परामर्श 21 अगस्त 2023 को एपिया में आयोजित किया गया। समाओ का कैपिटल है एपिया, ठीक है। पहला भारत अंगोला विदेश कार्यालय परामर्श 11 अगस्त को लुआंडा में आयोजित किया गया। तो दोनों ही सही है। समाओ के साथ जो हुआ वो एपिया में उसका कैपिटल, और लुआंडा में अंगोला के साथ हुआ वो लुआंडा में जो उसका कैपिटल है। नेक्स्ट है, Ayushman Bharat digital mission microsite परियोजना को चालू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये मिजोरम बना है, माइक्रोसाइट परियोजना को चालू करने वाला पहला राज्य। नेक्स्ट है, उस बिंदु को क्या नाम दिया गया है जहां चंद्रयान थ्री लैंडर 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा की सतह पर उतरा था? तो शिव शक्ति पॉइंट उसको नाम दिया गया है। नेक्स्ट, भारत का पहला कार्बन नेगेटिव गैरिसन कौन सा है? तो ये College of Military Engineering Pune, ठीक है, भारत का पहला कार्बन नेगेटिव गैरिसन। नेक्स्ट है, इंडिया स्मार्ट सिटीज़ अवार्ड 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इन इंदौर को सर्वश्रेष्ठ शहर का खिताब दिया गया, ठीक। मध्य प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य का खिताब दिया गया, तो दोनों ही सही है। Next, International Blind Sports Federation World Games 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इब्सा यानी कि India Brazil South Africa World Games की मेज़बानी इंग्लैंड ने की थी। सॉरी, ये एक इब्सा वो भी है ऑर्गेनाइजेशन भी, पर ये वो नहीं है, ये है International Blind Sports Federation federation, ठीक है। इसका मेज़बानी इंग्लैंड ने की थी, ठीक है। भारतीय महिला दृष्टिबाधित क्रिकेट टीम ने स्वर्ण पदक जीता, तो दोनों ही सही है, ठीक। नेक्स्ट है नेक्स्ट है एक्सरसाइज ब्राइट स्टार तेईस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
यह मिस्र में आयोजित किया गया, ठीक है। भारत ने पहली बार इस अभ्यास में हिस्सा लिया है। यह एक बहुराष्ट्रीय त्रिसेवा संयुक्त सैन्य अभ्यास है। ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा, one two and three. Next है, नागरिक केंद्रीय केंद्रित सेवाएं प्रदान करने के लिए उभरती प्रौद्योगिकियों के अनुप्रयोग के लिए निम्नलिखित में से किस योजना को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है स्वामित्व योजना को। नेक्स्ट है, सिक्सटी नाइनवे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? ठीक है, तो राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार द कश्मीर फाइल्स, ठीक है, द कश्मीर फाइल्स को दिया गया नरगिस दत्त पुरस्कार। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अल्लू अर्जुन और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री आलिया भट्ट और कृति सेनन भी बनी है सिक्सटी नाइनवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में। लेकिन सर्वश्रेष्ठ मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म पुष्पा नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। चंद्रयान थ्री तेईस अगस्त 2023 को चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक उतरा। भारत चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश है। भारत चंद्रमा पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश है, ठीक है। दक्षिणी ध्रुव पर लैंड करने वाला पहला है, लेकिन चंद्रमा की सतह पर लैंड करने वाला फोर्थ है, ठीक है। तो ये तीनों ही सही है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल एमी डायरेक्टर अवार्ड से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला डायरेक्टर कौन है? तो एकता कपूर बनी, एनी अवार्ड डायरेक्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया इनको। नेक्स्ट, केरल राज्य का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल कहाँ खोला गया? तो ये तिरुवनंतपुरम में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित योजनाओं में कौन सुमेलित नहीं है? ठीक है, इसमें भी नहीं बताना है। तो मेरा बिल मेरा अधिकार योजना वित्त मंत्रालय का है, ठीक है। सुरा, सुराज कॉलोनी योजना ये मध्य प्रदेश का है। मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना ये उत्तराखंड का है। सशक्त बहना उत्सव योजना उत्तराखंड उत्सव है तो उत्तराखंड से लगा लीजिएगा। सुराज कॉलोनी मध्य प्रदेश और मेरा बिल मेरा अधिकार वित्त मंत्रालय का है। ओके, तो डी हो जाएगा, यानी कि तीनों ही सुमेलित है। नेक्स्ट है, हाल ही में हुए नियुक्तियों के संबंध में कौन सुमेलित है? तो थ्रे थ्रेटा थाविसिन थाईलैंड के प्रधानमंत्री, ठीक है। आर दोराई स्वामी ये एल आई सी के प्रबंध निदेशक बने हैं आर दोराई स्वामी। और इमर्सन मांग मांगवा ये जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति बने हैं, तो तीनों ही सही है। नेक्स्ट, हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सुमेलित है? तो तीनों ही हैं। जॉन वर्नाक एडोब सिस्टम के संस्थापक है जॉर जॉन वर्नाक। सी राधाकृष्ण राव ये सांख्यिकीविद थे और जयंत महापात्रा ये साहित्य से संबंध है इनका, तो डी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में आयोजित मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता? तो मिस अर्थ इंडिया जीता है प्रियन सैन ने। ओके, नेक्स्ट है ओमान में आयोजित महिला hockey five S Asia cup का खिताब किस देश ने जीता? तो महिला हॉकी फाइव एस हो या पुरुष, दोनों ही भारत ने जीता है। ओके, नेक्स्ट है दुनिया की पहली B S six electrified flex fuel car किस कंपनी द्वारा निर्मित की गई? ये ऊपर सेम क्वेश्चन था, तो टोयोटा मोटर्स इंडिया द्वारा। नेक्स्ट है विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया? तो विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है बूडापेस्ट के हंगरी में। नेक्स्ट है सोलह आना बबूल भारतीय फुटबॉल की आत्मकथा है, तो किस भारतीय फुटबॉलर की आत्मकथा है सोलह आना बबूल? तो सुब्रत भट्टाचार्य की। ठीक है, ये क्या है? तो फुटबॉलर सोलह आना बबूल। नेक्स्ट और इस सेट का last question, Indian film festival of Melbourne 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, Indian film festival of Melbourne, तो इसमें डी यानी कि सर्वश्रेष्ठ इंडी फिल्म है आगरा। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता मोहित अग्रवाल आगरा ही के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री Rani Mukherjee Mrs Chatterjee versus Norway के लिए। ठीक है, तो इसका हो जाएगा डी। अब हमारा सेट सेवन हो गया, अब हम लोग सेट एट करेंगे। सेट एट का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हुए निबंध के संबंध में कौन सुमेलित है? इसमें भी निबंध बताना है। तो निर्मला बुच, ये मध्य प्रदेश की पहली महिला सचिव थी निर्मला बुच। ओके, ओमान चांडी ये केरल के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, और डॉक्टर मंगला नार्लिकर ये एक गणितज्ञ हैं। ओके, तो इसका हो जाएगा डी यानी कि उपयुक्त सभी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा A I for India two point O launch किया गया? तो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली ने भारत के बाहर अपना परिसर कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो ये अबू धाबी में। नेक्स्ट है, भूमि सम्मान 2023 पुरस्कार निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया? तो भूमि सम्मान 2023 पुरस्कार केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया। नेक्स्ट है, दुनिया के सबसे सबसे बड़े कार्यालय भवन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, तो सत्य बताना है। इसका नाम सूरत डायमंड बोर्स रखा गया है। सबसे बड़ा कार्यालय भवन सूरत डायमंड बोर्स। इसका निर्माण सूरत गुजरात में किया जाएगा गया है। इमारत का पूरा ढांचा नौ आयताकार स्तंभ के रूप में है। पैंतीस एकड़ में फैली पंद्रह मंजिल इमारत को बनाने में तीन हजार करोड़ रुपए लगे हैं। ठीक है, नौ आयताकार स्तंभ लगा है और पैंतीस एकड़ में फैला और पंद्रह मंजिल है इसमें। ठीक है, तो तीनों ही सही है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
तो इसे नीति आयोग द्वारा जारी किया गया। उत्तर प्रदेश में गरीबों की संख्या सबसे ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है, तो ये भी सही है, सबसे ज़्यादा जो गिरावट दर्ज किया गया है उत्तर प्रदेश में। राष्ट्रीय एमपीआई स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर के तीन समान रूप में से महत्वपूर्ण आयामों में अभावों को मापना है, मापता है, ठीक है। तो तीन लेवल पे इस मापता है, स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर, ठीक है। तो डी हो जाएगा इसका आंसर, यानी कि तीनों ही सही है। नेक्स्ट है, किस देश ने दुनिया का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट कक्षा में लॉन्च किया है? तो पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन जो है वो चीन ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, निर्यात तैयारी सूचकांक यानी कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। केंद्र शासित प्रदेशों, छोटे राज्यों की श्रेणी में गोवा को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, निर्यात तैयारी सूचकांक में, ठीक है। तटीय राज्यों में तमिलनाडु शीर्ष राज्य बनकर उभरा है। स्थल रूट क्षेत्रों में हरियाणा इस सूचकांक में शीर्ष पर रहा, तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत अस्सीवें स्थान पर है। सिंगापुर का पासपोर्ट दुनिया का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है, तो दोनों ही कथन सही है। हाल ही में देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट किस राज्य को मिलेगी? पहला satellite network portal site Gujarat को। नेक्स्ट है, जुलाई 2023 में अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार थलप्पिल प्रदीप को। नेक्स्ट है, अमेरिकी नौसेना के इतिहास में नौसेना संचालन प्रमुख का पद संभालने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो नौसेना संचालन प्रमुख का पद संभालने वाली पहली महिला लीसा फ्रैंचेटी, ठीक है। नेक्स्ट है, किस राज्य ने honour of dead body bill 2023 पारित किया है? Honour of dead body bill Rajasthan. Next है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार किसे दिया गया? ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट ये मोक्ष राय को। ये पेज थोड़ा खराब से स्कैन हुआ है तो आप कोऑपरेट करेंगे। निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत का पहला राष्ट्रीय electric freight platform E fast India sustainable transport के लिए electric freight accelerator Bharat launch किया गया? तो ये वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट और नीति आयोग द्वारा लाया गया, ठीक है, यानी कि बी और सी दोनों हो जाएगा। राष्ट्रीय electric freight platform, world resources institute और नीति आयोग। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत में किस देश को को स्वदेश निर्मित मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस कृपान उपहार में दिया गया? तो आईएनएस कृपान किसको उपहार में दिया गया है? तो वियतनाम को। नेक्स्ट है, अडानी पावर ने एक डेडिकेटेड ट्रांसमिशन लाइन के जरिए बांग्लादेश पावर डेवलपमेंट बोर्ड को उत्पादित बिजली की आपूर्ति के लिए किस राज्य में 1600 मेगावाट की क्षमता का थर्मल पावर प्लांट स्थापित किया है? तो ये झारखंड।
नेक्स्ट है, जुलाई 2023 में वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 पहली बार जी ट्वेंटी कार्यक्रम के रूप में कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो ये हमने अभी ही देखा है, इसमें ये 2022 का है, ठीक है, निर्यात तैयारी सूचकांक। केंद्र शासित प्रदेश और छोटे राज्य की श्रेणी में गोवा को पहला स्थान मिला, पहाड़ी या हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड को शीर्ष स्थान मिला है और इस सूचकांक में तमिलनाडु शीर्ष पर है, उसके बाद महाराष्ट्र और कर्नाटका का स्थान है, ठीक है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और कर्नाटका, डी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, पुलिस के द्वारा छिपे हुए आतंकवादियों का पता लगाने के लिए भारतीय सेना द्वारा किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में त्रिनेत्र टू अभियान चलाया गया? तो ये जम्मू कश्मीर में, त्रिनेत्र टू। नेक्स्ट, आत्मनिर्भर भारत नीति के तहत आठ एक्स मिसाइल और गोला बारूद बार्ज अनुबंध के तहत श्रृंखला का पहला barge L L S A M seven, L S A M seven किसे सौंपा गया? तो ये नौसेना को। नेक्स्ट है, हाल ही में लामा टू ए आई प्लेटफॉर्म किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया? तो लामा टू किसके द्वारा? तो मेटा के द्वारा। नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बने हैं? 18 साल और 125 दिन के हैं मात्र, अंशुमन झिंगरन। नेक्स्ट है, वर्तमान में भारत के किस हाई कोर्ट में न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त की गई हैं? तो सुनीता अग्रवाल गुजरात हाई कोर्ट में एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त की गई हैं। नेक्स्ट है, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने जेम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट इंगेजमेंट पुरस्कार जीता है? जेम पोर्टल के माध्यम से बेस्ट इंगेजमेंट पुरस्कार जीता है कोयला मंत्रालय ने। नेक्स्ट है, अपने पाँच सौवें अंतर्राष्ट्रीय मैच में शतक बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो पाँच से पाँच सौवें मैच में शतक बनाने वाले विराट कोहली। अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022 विस्तृत रिपोर्ट के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? बाघों की सबसे बड़ी आबादी सात सौ पचासी मध्य प्रदेश में है, ठीक। टाइगर रिजर्व के भीतर बाघों में की सर्वाधिक संख्या जिम कॉर्बेट में है, ओके। भारत दुनिया की लगभग 75% बाघ आबादी का हैबिटेट बन गया है, तो ये तीनों ही सही है, डी हो जाएगा। नेक्स्ट, जुपिटर थ्री के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह दुनिया का सबसे बड़ा वाणिज्यिक संचार उपग्रह है, ठीक है, वाणिज्यिक संचार उपग्रह जुपिटर थ्री, इसे फाल्कन हैवी रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया, ये भी सही है। इसे इसरो द्वारा अंतरिक्ष में भेजा गया, ये गलत है, ठीक है, वन और टू हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य ने भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी स्थापित करने की घोषणा की है? तो पहली online gaming academy Madhya Pradesh. Next, निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन स्टेशन को संस्कृति, विरासत, बहाली और संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत मेरिट पुरस्कार प्राप्त हुआ है तो ये बकुला रेलवे स्टेशन को। नेक्स्ट, हाल ही में किस संगठन ने global climate litigation report 2023 status review प्रकाशित की है? तो ये यूनेस्को ने किया है। वर्ल्ड सीरीज कल कल्चरल फोरम का कल्चरल सॉरी कल्चरल फोरम का हिस्सा बनने वाला भा, पहला भारतीय शहर कौन सा बन गया है? तो ये बेंगलुरु। नेक्स्ट 28 जुलाई जुलाई 2023 को निम्नलिखित में से कौन सा दिन एक जीवन एक जिगर की थीम के साथ मनाया गया? एक जीवन एक जिगर, तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे यानी कि वर्ल्ड हेपेटाइटिस, विश्व हेपेटाइटिस दिवस। नेक्स्ट, भारतीय मूल की अनीता आनंद को निम्नलिखित में से किस देश का ट्रेजरी बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो कनाडा का। नेक्स्ट है, नई दिल्ली के प्रगति मैदान में निर्मित अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र परिसर का नाम क्या रखा गया? तो ये है भारत मंडपम। नेक्स्ट है, एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 100 मीटर बाधा दौड़ में पहला स्वर्ण पदक किस भारतीय ने जीता है? तो ये Jyothi Yarraji. Next, ISSF junior निशानेबाजी विश्व चैंपियनशिप में से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया। भारत इस चैंपियनशिप में दूसरे स्थान पर रहा। भारतीय निशानेबाजों ने छः स्वर्ण, छः रजत और पाँच कांस्य सहित कुल सत्रह पदक हासिल किए, तो तीनों ही सही है। नेक्स्ट, गुजरात के पहले ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किस जिले में किया जाएगा? तो ये राजकोट में। किस फार्मूला वन टीम ने लगातार बारह बारह ग्रैंड प्रिक्स जीतने का रिकॉर्ड बनाया है? तो रेड बुल। नेक्स्ट, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व किया? तो कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व जम्मू कश्मीर ने किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस भारतीय जोड़ी ने कोरिया ओपन 2023 का खिताब अपने नाम किया? तो सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बनी है? तो अमेरिकी नौसेना का नेतृत्व लीजा फ्रेंचेटी। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी QS best student cities 2024 ranking के संदर्भ संबंध में कौन सा कथन सत्य है? मुंबई के छात्रों के लिए सर्वश्रेष्ठ भारतीय शहर का दर्जा दिया गया। मुंबई को छात्रों के लिए सर्वश्रेष्ठ भारतीय शहर का दर्जा, ठीक है, और इसकी वैश्विक रैंकिंग 118 है, ठीक है। इस रैंकिंग में लंदन शीर्ष स्थान पर रहा। इस रैंकिंग में भारत का कोई शहर टॉप हंड्रेड में जगह नहीं बना पाया, तो इस डी हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य सरकार ने एसएचसी संघों को गतिशीलता सहायता प्रदान करने के लिए मिशन शक्ति स्कूटर योजना को मंजूरी दी? तो मिशन शक्ति स्कूटर योजना उड़ीसा राज्य सरकार की है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में पहला ट्रांसजेंडर जन्म प्रमाण पत्र जारी किया गया? तो पहला ट्रांसजेंडर जन्म प्रमाण पत्र राजस्थान। नेक्स्ट, हाल ही में जेनेवा स्कूल ऑफ डिप्लोमेसी ने किससे डायरेक्टर के मानद उपाधि प्रदान की? तो शशि थरूर को। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय इतिहास में दूसरे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो ये बने हैं नवीन पटनायक, जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय युगे युगीन भारत का निर्माण किस शहर में किया गया? तो यह है New Delhi. Global fire power report के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत का स्थान कौन सा है? तो यह है चौथा। और लास्ट क्वेश्चन इस सेट का, वर्ष का सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट का खिताब पाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये सेल्वा प्रभु तिरुमरण। ओके, अब हम लोग सेट नाइन करेंगे, उसके बाद सेट टेन और ऐसे 500 क्वेश्चन की सीरीज हमारी कंप्लीट हो जाएगी।
सेट नाइन का पहला क्वेश्चन है, जुलाई 2023 में ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। शंघाई सहयोग संगठन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तेईसवें शिखर सम्मेलन में ईरान को नौवें सदस्य के रूप रूप में मान्यता प्राप्त हुई, ठीक है। भारत ने इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की, जिसका थीम है सुरक्षित शंघाई सहयोग संगठन की ओर, टुवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ, ठीक है। तो दोनों ही सही है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत के बाहर पहला आईआईटी परिसर किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो ये जांजीबार, तंजानिया, ठीक है। और तंजानिया का कैपिटल क्या है? तो डोडोमा है, ठीक है, डोडोमा। नेक्स्ट, जुलाई 2023 में किन दो देशों ने एक दशक में पहली बार नए राजदूतों की घोषणा करके अपने राजनयिक संबंधों को उन्नत किया? तो ये किया है मिस्र और तुर्की ने। नेक्स्ट, डीजीसीए ने किस राज्य के पहले उड़ान प्रशिक्षण संगठन को मान्यता दी है? तो पहले उड़ा, उड़ा, उड़ान प्रशिक्षण संगठन को मान्यता दी है वो है तमिलनाडु का। नेक्स्ट, विश्व निवेश रिपोर्ट 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह अंकटाड द्वारा जारी किया गया। 2022 के दौरान भारत में एफडीआई प्रवाह 49 बिलियन डॉलर था, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए, केवल एक और दो। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट कहाँ लॉन्च की गई? तो ऐसा किया गया है चेन्नई में, पहला police drone unit. Okay, next है, बेंगलुरु के श्री कांतीरावा स्टेडियम में सैफ चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 कुवैत को हराकर किस देश ने जीती? तो सैफ चैंपियनशिप ट्रॉफी जीती है भारत ने।
ठीक है, और किसको हराया है? तो कुवैत को। कुवैत का कैपिटल क्या है? तो कुवैत सिटी है कुवैत का कैपिटल। ओके, नेक्स्ट है, एक जुलाई 2023 में सुपरमार्केट में प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश बन गया है। तो सुपरमार्केट में प्लास्टिक बैग का बैन हो गया है न्यूजीलैंड। ठीक है, न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? तो वेलिंगटन, वेलिंगटन। ओके, नेक्स्ट है, ग्रामीण क्षेत्रों में पीने योग्य नल के पानी के प्रावधान के साथ साथ राज्य के हरित क्षेत्र का विस्तार करने के उद्देश्य से किस राज्य में one tap one tree, one tap one tree अभियान की शुरुआत की गई? तो उत्तर प्रदेश में one tap one tree. Next है, किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये बिहार में किया जा रहा है, दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण। नेक्स्ट है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य के सुंदरगढ़ वन प्रभाग में एक प्राकृतिक आर्क की खोज की है? तो एक प्राकृतिक आर्क उड़ीसा में मिला है। नेक्स्ट है, कोरिया गणराज्य के बुसान में आयोजित एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने देश ने जीता? तो एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप में भारत जीता है। ओके, नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने नई मिसाइल तकनीक विकसित करने के लिए हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल का पहला प्रशिक्षण किया? तो hypersonic glide vehicle V max का पहला प्रशिक्षण फ्रांस ने किया है। नेक्स्ट है, जुलाई 2023 में देश के पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया गुजरात में। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी की है? भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी की है दुबई में। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी टीम टूर्नामेंट टूर्नामेंट 48 वर्षों के इतिहास में पहली बार 2023 वनडे विश्व कप के लिए क्वालिफाई करने में विफल रही? तो विफल रही है ये 48 साल बाद वेस्ट इंडीज। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रानी दुर्गावती की 500वीं जयंती को राष्ट्रीय स्तर पर मनाने की घोषणा की। कब? तो 5 अक्टूबर 2023 और इसी दिन डॉल्फिन दिवस भी मनाते हैं, ठीक है। और रानी दुर्गावती का 500वां जयंती भी था इस साल। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सिकल सेल अनीमिया उन्मूलन मिशन, ठीक है, दो हज़ार सैंतालीस। तो सिकल सेल अनीमिया को कब तक उन्मूल उन्मूलन कर दिया जाएगा इसका? तो दो हज़ार सैंतालीस तक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसे मध्य प्रदेश के लालपुर गांव से लॉन्च किया गया, ठीक है। इससे देश भर के सत्रह हाई फोकस राज्यों में लागू किया जाएगा। तो कितने? तो सत्रह हाई फोकस राज्यों में। तो वन और टू दोनों सही है। नेक्स्ट, हाल ही में अमृतसर में खेले गए सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस राज्य ने जीता? तो ये जीता है तमिलनाडु ने, महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप। ओके, नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा आर ट्वेंटी वन या मैट्रिक्स एम टीका का किस बीमारी से संबंधित है? तो ये मलेरिया से है।
हाल ही में global Noble Indian icon of the year award किस भारतीय खिलाड़ी को प्रदान किया गया? तो Noble Indian icon of the year ये बिना है मैरी कॉम को। नेक्स्ट है, लुसाने डायमंड लीग टूर्नामेंट में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। नेक्स्ट, विमेंस कैरिबिया कैरिबियाई प्रीमियर लीग से जुड़ने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई हैं? तो ये हैं Shreyanka Patil. Next, G twenty संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जी ट्वेंटी की तीसरी बैठक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल हम्पी में आयोजित की गई, जिसके अध्यक्ष अमिताभ कांत हैं।
ठीक है, नेक्स्ट है इसका थीम वसुधैव कुटुंबकम है, जिसका अर्थ है एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। और 2024 में सम्मेलन की मेजबानी ब्राजील करेगा। ठीक है, तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है, देश का पहला ईपीआर यानी कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रेडिट पाने वाला नगर निगम कौन सा है? तो पहला ईपीआर क्रेडिट पाने वाला नगर निगम बना है इंदौर नगर निगम। नेक्स्ट, अगस्त 2023 में भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये नायरोबी केन्या में। नेक्स्ट, विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की देशों की रिपोर्ट 2023 के संदर्भ संबंध में कौन सा कथन सत्य है? स्विट्जरलैंड ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीता है। भारत विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश के लिस्ट में 30 नंबर पे है। इस रिपोर्ट में यूरोपीय देशों ने शीर्ष 25 में से 16 स्थान हासिल किए हैं। ठीक है, तो डी हो जाएगा इसका, तीनों ही सही है। नेक्स्ट है, विंबलडन ओपन 2023 संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पुरुष एकल का खिताब कार्लोस अल्कराज ने जीता है विंबलडन में, और महिला एकल का खिताब मार्केट मार्केटा वोंद्रोसोवा ने जीता है। तो दोनों सही है। बस विंबलडन को छोड़ के बाकी जो तीनों ग्रैंड स्लैम में है तीनों ही नोवाक जोकोविच ने जीता है। ओके, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार सभी आरोपियों को निम्नलिखित में से किसके तहत चुप रहने का अधिकार है? तो चुप रहने का अधिकार आता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 क्लॉज 3 के तहत। ठीक है, चुप रहने का अधिकार यानी कि डी। चंद्रयान तीन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसे G S L V mark three rocket से लॉन्च किया गया। इसे 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। इसके लैंडर का नाम विक्रम है। ठीक है, और प्रज्ञान इसके रोवर का नाम है, प्रज्ञान। और जहां ये लैंड किया उसका नाम है शिव शक्ति पॉइंट, शिव शक्ति पॉइंट। तो ए हो जाएगा, तीनों ही कथन सही है। नेक्स्ट, भारतीय छात्रों ने किस देश में आयोजित चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड में चार स्वर्ण पदक जीते हैं? तो यह है यूएई में हुआ था। नेक्स्ट, किस देश के राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Grand Cross of Legion of Honour पुरस्कार प्रदान किया गया? तो लीजन ऑफ ऑनर है फ्रांस का।
नेक्स्ट है, किस केंद्रीय मंत्रालय ने अटल वयो अभ्युदय योजना शुरू की है? तो ये किया है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। नेक्स्ट, आयरलैंड के लिमरिक तीरंदाजी में रिकव रिकव रिकर्व वर्ग में यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये हैं पार्थ सालुंखे। जुलाई 2023 में किस देश ने भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय बाजरा सम्मेलन की मेजबानी की? तो अभी देखा था केन्या। नेक्स्ट, एडगर्स रिकेविंग्स यूरोपीय संघ के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्र प्रमुख बन गए हैं। समलैंगिक, ओके, ये किस देश के नए राष्ट्रपति बने? तो ये लातविया के नए राष्ट्रपति बने हैं एडगर्स रिंकेविक्स। नेक्स्ट, 2023 वैश्विक वैश्विक शांति सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत का 126वां स्थान प्राप्त हुआ, ठीक है। आइसलैंड दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश है। अफगानिस्तान दुनिया का सबसे कम शांतिपूर्ण देश है। तो तीनों ही कथन सही है, यानी कि डी हो जाएगा one two and three. Next, gallium एवं जर्मेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश कौन सा है? गैलियम और जर्मेनियम, तो चाइना। नेक्स्ट, किस स्थान पर लंबिनी वस्तुओं के सबसे बड़े प्रदर्शन का गिनीज विश्व रिकॉर्ड बनाया गया? तो लंबिनी वस्तुओं के सबसे बड़े प्रदर्शन का विश्व रिकॉर्ड हम्पी में बनाया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में मिशेल बुलॉक किस संस्थान की पहली महिला प्रमुख बनी? तो मिशेल बुलॉक बनी है ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की, ठीक। नेक्स्ट है, हाल ही में हुए नियुक्तियों के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो के राम रजन ये I F S C A के, के नए चेयरमैन बने हैं, ठीक। शौकत मिर्जी योयेव ये उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति बने हैं और पी वासुदेवन ये आरबीआई के कार्यकारी निदेशक। तो डी हो जाएगा, यानी कि तीनों ही सही है। नेक्स्ट है, विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में रिकर्व वर्ग में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? तो यही पहले भारतीय इसमें शामिल होने वाले भी थे और यही जीते भी हैं, पार्थ सालुंखे। नेक्स्ट, 12 जुलाई 2023 में नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो ये किया गया लिथुआनिया में। कनाडा ओपन बैडमिंटन 2023 मेंस सिंगल का खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता है? तो कनाडा ओपन जीता है लक्ष्य सेन ने। नेक्स्ट, उड़ीसा के राउरकेला में खेले गए तेरहवीं जूनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो ये मध्य प्रदेश ने। कृषि संग्रहालयों की पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पंजाब में कृषि संग्रहालयों की पहली बैठक। नेक्स्ट, भारत के पहले वैदिक थीम आधारित वेद वन पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये ग्रेटर नोएडा में। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व बधिर युवा बैडमिंटन चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया? तो ब्राजील।
और नाइन सेट का लास्ट क्वेश्चन है, भारत के किस हवाई अड्डे पर देश की पहली एलिवेटेड टैक्सी वे सेवा शुरू की गई? तो ये किया गया इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि न्यू दिल्ली में है। ओके, इसके साथ हमारा सेट नाइन कंप्लीट हुआ। अब सेट टेन जो कि लास्ट सेट है उसको कंप्लीट करेंगे हम लोग।
लोग का लास्ट सेट है, यानी कि सेट नंबर टेन। इसका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हुए नियुक्तियों के संबंध में कौन सा सुमेलित है? तो इसमें तीनों ही सुमेलित है, यानी कि हुन मानेट कंबोडिया के प्रधानमंत्री बने हैं। कहाँ के? कंबोडिया के। संजय कुमार अग्रवाल ये क्या बने हैं? ये बने हैं केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर के और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष। ठीक है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष संजय कुमार अग्रवाल। और अनवार उल हक कक्कड़ ये पाकिस्तान के कार्यवाहक प्राइम मिनिस्टर बने हैं, क्योंकि अभी पता है कि इमरान खान को जेल भेज दिया गया है, तो ये अनवार उल हक कक्कड़ प्रधान पाकिस्तान के कार्यवाहक प्राइम मिनिस्टर बने हैं। ठीक, तो तीनों ही सही है। अब नेक्स्ट है, पुस्तक और लेखक का मिलान करना है इसमें। हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड, ये नीरजा चौधरी का है, how prime ministers decide. Kargil एक यात्री की जुबानी ऋषि राज का है। ठीक है, Kargil Rishi. Monsoon a poem of love and longing, ये अभय के का है। ठीक है, मॉनसून है अभय के का, तो डी यानी कि सभी सुमेलित है इसमें। नेक्स्ट, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने अहमदनगर जिले का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो ये अहिल्यानगर किया है, अहमदा अहमदनगर जिले का नाम अहिल्यानगर। नेक्स्ट है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव किसे नियुक्त किया गया? तो ये सेलेस्टे सोलो को। ठीक है, नेक्स्ट है, ये महासचिव बनी है। ओके, सहकारी क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना की सुविधा के लिए निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में एक अंतर मंत्रालय समिति का गठन किया गया? अन, अनाज भंडारण योजना के लिए एक समिति का गठन किया गया अमित शाह की अध्यक्षता में। ओके, नेक्स्ट है, ओमान में आयोजित पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को हराकर जीत लिया? तो ये पाकिस्तान को हराया गया है। नेक्स्ट है, विश्व पर्यावरण दिवस जो कि पाँच जून को मनाया जाता है। ठीक है, पाँच जून। इसका थीम क्या है? प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जून 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान किया। ठीक है, मई 2023 में प्रधानमंत्री मोदी को फिजी ने अपना सर्वोच्च सम्मान नागरिक सम्मान प्रदान किया। तो दोनों ही सही है, सूरीनाम वाला प्रेसिडेंट को मिला और फिजी वाला प्राइम मिनिस्टर को, तो ए और बी दोनों। नेक्स्ट है, national institute rank institutional ranking framework यानी कि N R N I R F ranking 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास यानी कि आईआईटी मद्रास को समग्र श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ शैक्षणिक संस्थान घोषित किया गया, तो ये सही है। आईआईएससी बेंगलुरु देश के शीर्ष दस विश्वविद्यालयों की श्रेणी में प्रथम स्थान पर है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी कि सी हो जाएगा आंसर।
नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने फतह नामक अपनी पहली स्वदेशी हाइपरसोनिक मिसाइल का अनावरण किया? तो फतह ये ईरान का है, आपको याद रखना है, पाकिस्तान से कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन फतह ईरान। ओके, नेक्स्ट है, डीआरडीओ ने उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि वन, ठीक है, ये मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, अग्नि वन का सफल परीक्षण किया है। यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, surface to surface medium range ballistic missile. Next, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री एवं किस देश के प्रधानमंत्री ने संयुक्त रूप से मोतिहारी अमलेखगंज तेल पाइपलाइन के फेज टू का शिलान्यास किया है? तो अमलेखगंज और मोतिहारी किससे होगा? तो नेपाल। ऑब्वियसली अगर ये बिहार का मैप है तो यहाँ मोतिहारी है, ठीक है, और इधर तो नेपाल ही से हो सकता है कोई भी समझौता, तो नेपाल हो जाएगा अमलेखगंज का। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में किसे विकसित किया गया है? तो सांची को। नेक्स्ट है, भारतीय मूल की किस वैज्ञानिक को डच विज्ञान के सर्वोच्च सम्मान प्रतिष्ठित स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया है गया है? तो स्पिनोजा पुरस्कार जयता गुप्ता को मिला है। नेक्स्ट है, एक्सपोसैट एक्सरे पोलैरीमीटर सैटेलाइट भारत का पहला पोलरीमेट्री मिशन है। इसे किस संस्था द्वारा बनाया जा रहा है? तो एक्सपोसैट जो है ये इसरो और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट दोनों मिलके बना रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, किस देश में प्रकृति के संरक्षण के लिए आईयूसीएन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 का आयोजन किया जाएगा? तो ये किया जाएगा यूएई में। नेक्स्ट है, किन दो देशों के बीच उद्योग और उद्योग संघों की पहली गोलमेज संयुक्त बैठक 8 जून 2023 को नई दिल्ली में हुई? ठीक है, तो ये हुआ है भारत और New Zealand. Next, French Open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो मैंने बताया था विम्बलडन को छोड़ के बाकी तीनों ग्रैंड स्लैम में नोवाक जोकोविच ने ही जीत हासिल की है। नेक्स्ट है, हाल ही में संपन्न हुआ आईपीएल 2023 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? असत्य बताना है। तो यह खिताब चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को हराकर अपने नाम किया, ये सही है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम पांचवी बार चैंपियन बनी, ये भी स्टेटमेंट सही है। फाइनल मुकाबला गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया, तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है, यानी कि गलत इनमें से कोई नहीं है। नेक्स्ट, मिश, मिशेल बैटिस पुरस्कार 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जगदीश बाकन ने 2023 का मिशेल बैटिस अवार्ड जीता है, ठीक है, जगदीश बाकन ने जीता है और यह पुरस्कार यूनेस्को द्वारा दिया जाता है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट, अरब सागर में आए तूफान को किस देश ने बिपरजॉय चक्रवात नाम रखा है? बिपरजॉय, तो ये कहाँ आया था? तो अरब सागर में, और बांग्लादेश ने इसका नाम रखा है बिपरजॉय। नेक्स्ट है, पांचवें राज्य सुरक्षा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह सूचकांक भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण F S S द्वारा जारी किया गया। बड़े राज्यों में केरल को पहला स्थान प्राप्त हुआ और छोटे राज्यों में गोवा को प्रथम गोवा प्रथम स्थान पर रहा। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी, यू से यूनिवर्सिटी, यू से उत्तर प्रदेश। इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया तो नहीं, इसका आयोजन यूपी में किया गया है, ठीक है। पंजाब यूनिवर्सिटी ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया और इसका शुभंकर का नाम जीतू, जो कि बारहसिंघा रखा गया है। तो दो और तीन सही है क्योंकि ये इसका आयोजन यूपी में किया गया। नेक्स्ट है, भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात ने अपना पहला त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास कहाँ सफलता सफलतापूर्वक संपन्न किया? तो ओमान की खाड़ी में, इंडिया, फ्रांस और यूएई। नेक्स्ट है, भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत के संदर्भ में निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। एमवी एम्प्रेस भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत है, ठीक है। इसे 5 जून 2023 को चेन्नई से श्रीलंका के लिए रवाना किया गया। जहाज रानी मंत्री सर्बानंदा सोनोवाल ने पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत को हरी झंडी दिखाई। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट है ECA international cost of living ranking 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो ये है न्यूयॉर्क, ठीक। नेक्स्ट, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आयोजन जर्मनी में किया गया, ठीक है। भारत पंद्रह पदक, छह स्वर्ण, छह रजत और तीन कांस्य के साथ पदक तालिका में शीर्ष पर रहा, ठीक है, आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप में। तो दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट है, किस संस्थान ने हाल ही में for all humanity the future of outer space governance शीर्षक से एक संक्षिप्त नीति जारी की है? ठीक है, किसने किया है? तो ये संयुक्त राष्ट्र ने किया है, humanity, all for humanity. Next है, जापान में आयोजित महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 के फाइनल में दक्षिण कोरिया को हराकर किसने खिताब अपने नाम किया? तो भारत ने। नेक्स्ट है, लंदन सेंट्रल बैंकिंग द्वारा governor of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो शक्तिकांत दास को। नेक्स्ट है, 25 जून 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया? तो ये मिस्र का का सम्मान है और मिस्र की राजधानी क्या है? तो कायरो, ठीक है, कायरो, और हिंदी में काहिरा कहते हैं, काहिरा, ठीक है। नेक्स्ट है, डिजिटल भुगतान के मामले में कौन सा देश दुनिया में शीर्ष पर है? डिजिटल भुगतान के मामले में भारत। नेक्स्ट, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? जल संरक्षण के क्षेत्र में काम करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ।
राज्य स्तरीय श्रेणी में बिहार को आंध्र प्रदेश के साथ संयुक्त रूप से तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है। फ़र्स्ट आया था एमपी, थर्ड आया है बिहार और आंध्र प्रदेश साथ में, ठीक। सर्वश्रेष्ठ उद्योग का पुरस्कार बरौनी ताप विद्युत केंद्र बेगूसराय बिहार को प्राप्त हुआ। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट देखेंगे, प्रथम जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो जनजातीय खेल महोत्सव उड़ीसा में मनाया हुआ है, ठीक है, आयोजन इसका। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे पूर्वोत्तर सीमा रेलवे या पूर्वोत्तर सीमांत का पहला ईट राइट स्टेशन का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो ये गुवाहाटी रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट है, हाल ही में एनसी अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन महोत्सव जिसमें भारत पहली बार भाग लिया, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो ये फ्रांस में किया गया, ठीक। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की है? तो ऐसा हरियाणा हरियाणा राज्य सरकार ने किया है। नेक्स्ट है, दिल्ली में स्थित Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखने का फैसला किया गया है? तो ये प्रधानमंत्री संग्रहालय और सोसाइटी। ओके, नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार के द्वारा जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह किया गया? तो Uttar Pradesh. Next, Miss World Organisation ने 2023 में होने वाली 71वें मिस वर्ल्ड पेजेंट की मेज़बानी के लिए किस देश को चुना है? तो ये भारत को चुना है और शायद भारत में भी जे एंड के को चुना गया है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून के उपलक्ष्य में एनसीईआरटी नई दिल्ली के द्वारा राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का आयोजन 18 से 20 जून 2023 तक कहाँ किया गया? तो भोपाल, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस प्रेस को वर्ष 2021 के गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये गीता प्रेस है। नेक्स्ट, विश्व स्क्वैश चैंपियनशिप के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो मिश्र ने मलेशिया को हराकर यह खिताब अपने नाम किया स्क्वैश चैंपियनशिप, और इसका आयोजन चेन्नई में किया गया था। तो दोनों ही कथन सही है। नेक्स्ट है, आईएनएसवी तारिणी यात्रा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह 188 दिनों के बाद 17,000 एनएम यानी कि नॉटिकल माइल कहते हैं, ट्रांस समुद्र अंतर महाद्वीपीय यात्रा सफलतापूर्वक पूरा करने के बाद भारत लौटा, ठीक है, आईएनएसवी तारिणी। ओके, इसमें दो महिला अधिकारियों सहित छह सदस्यीय क्रू दल शामिल थे। इसका 23 मई 2023 को गोवा बंदरगाह पर स्वागत किया गया। तो तीनों ही स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में प्रथम पुरस्कार मध्य प्रदेश को, सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में प्रथम पुरस्कार उड़ीसा के गंजम को, ठीक है, उड़ीसा के गंजम को जिला में, और तेलंगा तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम जिले में जगन्नाथपुरम ग्राम पंचायत को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है।
नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की? तो ये उत्तर प्रदेश ने किया नंद बा, बाबा दुग्ध मिशन। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा लर्न एंड अर्न योजना शुरू की गई? तो मध्य प्रदेश द्वारा लर्न एंड अर्न योजना। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश ने इटली को हराकर अपना पहला फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता है? तो इटली को हरा के उरुग्वे ने फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप का खिताब जीता। नेक्स्ट, वर्ष 2024 में आयोजन होने वाले 109वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी कौन करेगा? तो ये लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी करेगा, ठीक है, भारतीय विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी एल पी यू। नेक्स्ट है और लास्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा तैयार की गई भारत की पहली क्लोन मादा बछड़े का क्या नाम है? मादा बछड़ा, तो इसका नाम है गंगा, ठीक है। और ये हमारा दस सेट पूरा होता है। देखने के लिए thank you. अगर आप इसको दो बार देख लेते हैं टू एक्स पे भी, तो आपका अच्छा रिवीजन हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।